Hello everyone, welcome back in another session of reasoning. आज के सेशन में हम Chapter 4 करने वाले हैं, which is coding decoding. तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे पाँच मार्क्स के क्वेश्चन आए थे पिछले बार, तो हमें बहुत ध्यान दे के इस चैप्टर को करना है, ठीक है। सो लाइक एवरी चैप्टर, इस चैप्टर में भी हम इसके टाइप्स देखेंगे, इसके कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे और लास्ट में क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। सबसे पहले कोडिंग मतलब होता क्या है? Coding means to hide the meaning of any message and decoding means to understand the actual meaning of the message. Coding मतलब होता है किसी भी चीज़ को, मैसेज हो या कोई भी वर्ड हो, उसकी मीनिंग को आप हाइड कर रहे हो तो आप उसको कोड कर रहे हो, ठीक है। और डिकोडिंग मतलब जब हम उसका एक्चुअल मीनिंग समझ रहे हैं या निकाल रहे हैं तो उसको डिकोडिंग बोलते हैं, ठीक है। So this is coding decoding. अभी हमें क्वेश्चन कैसे आते हैं? In questions based on coding decoding, a word or a sentence is coded in a particular way and the candidate are asked to code other words or sentence in the same way or decode the word or sentence. तो आपको एक वर्ड या सेंटेंस देंगे, वो या तो कोडेड वे में होगा या डिकोडेड वे में होगा। आपको बोलेंगे उसको कोड करके बताओ या डिकोड करके बताओ। आपको सामने एक एग्जाम्पल देंगे और उसी तरीके से आपको करना होगा। इसको सॉल्व करने के लिए आपको कुछ कुछ चीज़ें आनी चाहिए पहले से, जैसे कि आपको रूल्स पता होने चाहिए कि क्या क्या फॉलो होते हैं किसी पर्टिकुलर मैसेज या वर्ड को कोड या डिकोड करने में। सबसे पहले आपको अल्फ़ाबेट ऑर्डर याद होना चाहिए फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। यहाँ से सबसे इजी तरीके से क्वेश्चन आता है, जैसे आपको अगर नंबर दे दिया कि वन फोर सेवन को आप कैसे कोड करोगे, तो फिर वो अल्फ़ा न्यूमेरिकल हो सकता है, मतलब वन हमने ए के लिए यूज़ किया हो, फोर हमने डी के लिए यूज़ किया हो, सेवन हमने जी के लिए यूज़ किया हो, ठीक है। इसी तरीके से उल्टा भी हो सकता है, आपको दे देंगे के एल ओ पी कुछ भी दे देंगे और फिर बोलेंगे इसको नंबर में कोड करो। तो आपको वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक ये याद होना चाहिए कि ए को वन बोला जाता है, बी को टू बोला जाता है, सी को थ्री बोला जाता है। अब ये हमारा है लेफ्ट टू राइट ऑर्डर में, इसी को उल्टा करके भी कभी-कभी पूछा जाता है। सो आपको ये याद रखना है, ये तो सबको याद होगा। नेक्स्ट में क्या करते हैं, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट कर देते हैं। इसमें जेड से हम स्टार्ट करते हैं और ए को हम ट्वेंटी सिक्स मानते हैं। सो जब आप क्वेश्चन में पैटर्न देखोगे तो आपको समझ आएगा कि क्या इसको उल्टा तरीके से कोड किया है या सीधे तरीके से कोड किया है, ठीक है। तो यहाँ पे जेड को हमने वन ले लिया, अभी उल्टा लिखा है Z Y X W U T S R उल्टा लिखा है और हमने नंबरिंग वन टू थ्री फोर ही की है, ठीक है। नंबर हमने सीधे लिखे हैं, बस अल्फ़ाबेट्स को सारा हमने उल्टा कर दिया है। तो ये दो तरीके हो गए अल्फ़ाबेट्स में। अब इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं? पहला टाइप जो हम देखते हैं वो है लेटर कोडिंग, ठीक है। In this type of question letters of a word are replaced by a certain other letter according to a specific pattern from the code. एक कोड के स्पेसिफिक पैटर्न से हम उस लेटर को रिप्लेस कर देते हैं। कैंडिडेट जो होता है, candidate are required to detect the coding pattern and answer the question asked based on the coding pattern. तो आपको कोडिंग पैटर्न समझना होता है और उसके बाद आप उसका आंसर देते हैं, ओके।
एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, in a certain code language game is written as H C P I, then what will be the code of stump. अब सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए आपको इसके और इसके बीच का रिलेशन देखना होगा। तो यहाँ पे गेम को इन लोगों ने लिखा है एच सी पी आई, तो हम देख रहे हैं तो हमें क्या दिख रहा है कि गेम जो जी है उनको इन्होंने एक इंक्रीज़ करके एच लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ प्लस वन हो रहा है। उसके बाद यहाँ ए है, ए से हम जब दो प्लस करेंगे लेटर्स तो आएगा सी, ठीक है। देन यहाँ पे एम है, एम से जब हम तीन प्लस करेंगे तब आएगा यहाँ पे, जब हमने थ्री प्लस किया तब आएगा P, M N O P. And last one was I, तो ई के बाद जब हम चार प्लस करेंगे तब हमारा आएगा आई, ठीक है। तो यहाँ पे पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है, फर्स्ट लेटर के बाद वन प्लस किया, सेकेंड लेटर के बाद टू प्लस किया, थर्ड लेटर के बाद थ्री प्लस किया एंड फोर्थ लेटर के बाद फोर प्लस किया। अभी इसी सिमिलर पैटर्न में हमें इसको सॉल्व करना है। So we all know alphabets, हमें पता है एस के बाद क्या आता है, टी। और यहाँ पे ऑप्शंस देखो, सारे के सारे वर्ड्स जो है हमारे टी से ही स्टार्ट हो रहे हैं। तो एस के बाद हम लिखेंगे टी, उसके बाद टी के बाद हमें दो प्लस करना है, तो टी के बाद क्या आता है, यू वी, उसके बाद हमारा आएगा वी। ए के बाद क्या आता है, ए के बाद हमें तीन प्लस करना है, तो बी सी डी, तो यहाँ आ जाएगा डी। अब देखो कहीं मैच कर रहा है जो हमारा आया टी वी डी, यहाँ पे भी टी वी डी है और यहाँ पे भी टी वी डी है। तो अभी हमें आगे भी सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि दो ऑप्शन में अभी कंफ्यूजन है। नेक्स्ट देखते हैं एम, एम के बाद हमें कितने प्लस करना है, चार प्लस करना है, तो M N O P Q, तो यहाँ पे क्या आएगा, क्यू। क्यू कहाँ है, यहाँ है, तो हमें पता चल गया हमारा करेक्ट आंसर कौन सा है, ऑप्शन डी। ओके, एंड जो मैं स्टार्टिंग में बोल रही थी आपके पांच क्वेश्चन डायरेक्ट इससे आए थे, वो इसी से आए थे, लेटर कोडिंग से, ठीक है। पांच के पांच क्वेश्चन इससे आए थे और ये ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है, आप सबको अल्फ़ाबेट्स आते हैं और आपको रफ शीट भी दी जाती है, तो वहाँ पे लिख के जब करोगे जल्दी से तुरंत हो जाएगा ये वाला। अभी और इसके एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, in a certain code intelligence is written as E T N I G I L L E C N E. Okay, intelligence को ऐसे लिखा है। अब हमें बताना है मैथमेटिकल को कैसे लिखेंगे। सो, इस क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो पिछले वाले पैटर्न से बहुत ही अलग है, ठीक है। इसके लिए एक इमेज लगाई है मैंने, तो आप देखो इसमें क्या किया है, जैसे इंटेलिजेंट है ना, तो ये टोटल ट्वेल्व लेटर वर्ड है एंड मैथमेटिकल ये भी ट्वेल्व लेटर वर्ड है। तो इसमें इन लोगों ने फोर फोर के पेयर्स बनाए हैं, ओके, ऐसे फोर फोर के पेयर्स बनाए हैं एंड उसके बाद उनको इंटरचेंज किया है।
इसी तरीके से मैथमेटिकल में भी हमें फोर फोर के पेयर्स बनाने होंगे और उनको इंटरचेंज करना होगा। तो इंटरचेंज कैसे किया है, ई जो हमारा लास्ट लेटर था फर्स्ट पेयर में उसको हम फर्स्ट ले आएंगे, उसके बाद टी आ जाएगा, उसके बाद एन, उसके बाद आई। तो ऐसे किया है। फिर उसके बाद दोबारा सेम चीज़ यहाँ पे भी रिपीट की है। तो जब हम मैथमेटिकल को सॉल्व करेंगे तो उसमें भी हमें यही करना होगा। एच को हम पहले ले आएंगे, उसके बाद टी, उसके बाद ए, उसके बाद एम, ठीक है। देन हम सेकंड पेयर पे जाएंगे तो सेकंड पेयर का लास्ट वर्ड टी था तो हम उसको यहाँ ले आएंगे, फिर ए, फिर एम, फिर ई। नेक्स्ट इज यहाँ पे एल लास्ट था तो एल को यहाँ ले आए, फिर ए, सी एंड आई। तो ये ऐसे सॉल्व होगा। तो आपको ये सॉल्व करने के बाद ही मिलेगा और इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन सी। तो क्या किया है, कुछ नहीं, बस जो भी वर्ड है ट्वेल्व लेटर था उसको फोर फोर के पेयर में इन लोगों ने ब्रेक कर दिया है और वर्ड्स को इंटरचेंज किया है। Okay, next is example three. In a certain code language four eight one means sky is blue, two four six means sea is deep and six nine eight means sea looks blue. What number is the code for blue? हमसे पूछा है कि ब्लू जो वर्ड यूज़ हुआ है उसके लिए हमने कौन सा नंबर यूज़ किया। तो आपको देखना है पहले कौन से दो सेंटेंस में हमें ब्लू मिला। तो हमें फर्स्ट में ब्लू मिला जहाँ लिखा था स्काई इज़ ब्लू, एंड हमें सेकंड में ब्लू मिला जहाँ लिखा है सी लुक्स ब्लू, ठीक है। अब इन दोनों में आपको देखना है कि कॉमन नंबर कौन सा है। यहाँ पे सिक्स नाइन एट और यहाँ पे फोर एट वन। तो इसमें कॉमन नंबर साफ साफ दिख रहा है हमें कि एट कॉमन नंबर है, विच मीन्स एट जो हमारा नंबर है वो ब्लू के लिए कोडेड है, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब नेक्स्ट टाइप है substitution coding. In this type of coding, some particular words are coded with certain substituted word, and on the basic of substitution word, the code of given word is derived. तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स होते हैं, उनके सब्सटीट्यूशन वर्ड आपको दिए जाते हैं, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग आपको कोड डिराइव करना होता है। एग्जाम्पल से समझना, ये भी बहुत ही ईजी है, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, if yellow is called blue, yellow को हम ब्लू बोल रहे हैं। Blue is called red, blue को रेड बोल रहे हैं। Red is called pink, red को पिंक बोल रहे हैं। Pink is called black, pink को ब्लैक बोल रहे हैं, एंड ब्लैक को ऑरेंज बोल रहे हैं। तो हमसे पूछा है then what is the colour of blood. Now आपको इतना सारा आपने पढ़ा, कोई भी लेना देना नहीं है, कुछ भी लेना देना नहीं है, ठीक है। अभी हमें बस लास्ट पोर्शन देखना है। हमसे पूछा है ब्लड, ठीक है। ब्लड कौन से कलर का होता है? रेड। ब्लड होता है रेड कलर का। रेड कलर के लिए क्या कलर कोड किया है?
साफ साफ दिख रहा है हमें रेड के लिए पिंक दिया है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पिंक। ठीक है, पिंक यहाँ पे हमें कोड के हिसाब से बताना है, बस यही गलती कर देते हैं। कोड के हिसाब से हमें बताना है कि ब्लड का जो कलर है वो क्या है। ठीक है, हमें पता है ब्लड का कलर रेड होता है और यहाँ पे रेड को हमने एज अ पिंक कोड किया है। ठीक है, so here is the solution, you can read it. Next is fictitious language coding. Here code from two or more sentences is given and you are required to find the code of a particular word or a message. आपको कुछ सेंटेंस में यहाँ पे कोड दिया जाएगा और आपको किसी पर्टिकुलर वर्ड का या मैसेज का मीनिंग फाइंड करना होगा या कोड फाइंड करना होगा। सो, ऐसे कोड्स को जब हम एनालाइज करेंगे तो any two meaning bearing a common word और नंबर आर पिक्ड आउट. तो कोई कॉमन वर्ड या कॉमन नंबर हमें पिक करना होगा, ठीक है, और उसी तरीके से प्रोसीड करना होगा। जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है वो देखेंगे, हम पूरे मैसेज को डिकोड कर सकते हैं और हर एक इंडिविजुअल वर्ड का कोड भी हम फाइंड कर सकते हैं। अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं ताकि और क्लियर हो। Okay, example five, in a certain code language it bit sit means I am boy, it knit sit means I am girl, which of the following means girl. जैसे अभी हमने पिछले वाले में देखा लेटर कोडिंग में जहाँ पे नंबर कुछ दिए थे और उससे नंबर से कुछ वर्ड्स दिए थे, तो यहाँ पे वर्ड दिया और वर्ड को ही वर्ड में कोड किया हुआ है। तो हमें बोला है इट पिट सिट जो है उसका मतलब है आई एम बॉय और इट नेट सिट जो है उसका मतलब है आई एम गर्ल। तो यहाँ पे गर्ल के लिए हमने कौन सा वर्ड यूज़ किया है। Okay, let's see the solution. यहाँ पे इट है, पिट है एंड सिट है, मतलब आई एम बॉय, और it knit sit I am girl. It और सिट दोनों में कॉमन है। ओके, तो इसका मतलब हो गया आई एम. बचा कौन सा? एक पिट, तो पिट मतलब बॉय होगा और निट, निट मतलब गर्ल होगा। तो हमसे पूछा है ये कौन सा है, तो यहाँ पे देखो निट वर्ड जो है ऑप्शन डी वो गर्ल के लिए कोड किया हुआ है। अगला एग्जाम्पल है if device is coded as B A R E X A orinate is coded as Z V M E S A, what video be coded as. Video को हम कैसे कोड करेंगे, अभी हमें कोड करके बताना है इसको। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ भी आपका लेटर या ये सब फॉलो नहीं हो रहा। यहाँ पे आपको देखना है ये जो वर्ड्स हैं उसके लिए हमने कौन से वर्ड्स यूज़ किए हैं यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग कोड्स में। तो हमारा वीडियो का जो पहला वर्ड है वो है वी। अभी हमें इस वर्ड में या इस वर्ड में खोजना है वी कहाँ है, तो हमें दिख रहा है डिवाइस में वी लिखा है, ठीक है। और वी के लिए वहाँ पे इन्होंने कौन सा वर्ड यूज़ किया है, आर। तो हमारा फर्स्ट वर्ड है आर। नेक्स्ट है आई, आई है वी के बगल में ही आई है और उसको हमने एज अ कोड किया है ई। तो यहाँ पे हमारा नेक्स्ट वर्ड हो गया ई। उसके बाद है डी, डी को कोड किया है यहाँ पे एज अ बी, तो यहाँ पे नेक्स्ट वर्ड हमारा हो गया बी। अगला वर्ड है ई, ई के लिए यूज़ किया गया है ए। लास्ट वर्ड है ओ, जो कि यहाँ पे ओ दिख रहा है हमें, ओ के लिए इन लोगों ने जेड यूज़ किया है तो जेड। अब जो अभी हमने इसको कोड किया किससे मैच कर रहा है वो ऑप्शन बी से, ठीक है, R E B A Z, तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट हो गया। So this was easy right. इसमें बस आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे कुछ भी अप्लाई हो सकता है। प्रीवियस एग्जाम्पल्स में हमने देखा वहाँ पे लेटर्स को एक बढ़ाकर या घटाकर ऐसे लिखा गया है, फिर लेटर को ऐसे भी दे सकते हैं कि कोड में से ही एक्सट्रैक्ट करो। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि कुछ भी यहाँ पे करना पॉसिबल है। हमारा लास्ट टाइप है type 4, which is number coding. In such type of question, a numerical code value is assigned to a word through a specific rule. कुछ स्पेसिफिक रूल फॉलो करके जो हम कोड होता है उसको न्यूमेरिकल वैल्यू देते हैं, ठीक है, वर्ड के लिए। Assign code value may be according to the place value of alphabetic order और may be another form of numerical value. जो असाइन कोड वैल्यू है वो या तो प्लेस वैल्यू हो सकती है अल्फ़ाबेट की, जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा था ना, ए के लिए 1, बी के लिए 2, या तो वैसे हो सकती है या तो किसी अलग फॉर्म में भी हो सकती है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, example 7। If in a certain code language eat is written as 318 and chair is written as 24156, then how teacher be written in that code language? So हमें पहले दिया एग्जाम्पल कि ईट के लिए ये लिया है, चेयर के लिए ये लिया है। अभी हमें बताना है कि टीचर के लिए हम कैसे लिखेंगे। तो ऑब्वियसली देख के पता चल रहा है कि इन लोगों ने प्लेस वैल्यू तो नहीं ली है, क्योंकि ई आता है फिफ्थ पोजीशन पे, ना कि थर्ड पोजीशन पे, तो प्लेस वैल्यू नहीं लिया है इन्होंने, कुछ और ही किया है। तो हम इन्हीं के अकॉर्डिंग चलते हैं। ई के लिए इन्होंने 3 लिखा है और ए के लिए 1 लिखा है, टी के लिए 8 लिखा है। फिर वहीं पे हम कॉमन देख रहे हैं, नीचे ए है, ए के लिए यहाँ पे भी इन लोगों ने 1 ही लिखा है। अगर टीचर में देखें तो हमें क्या क्या वर्ड मिल रहे हैं, टी मिल रहे हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पे टी है, तो टी के लिए क्या कोड किया है, 8। तो हमारा जो कोड लैंग्वेज है या हमारा कोड है वो 8 से स्टार्ट होना चाहिए, तो सारे ऑप्शन हमारे 8 से ही स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। पहला वर्ड हो जाएगा हमारा 8, नेक्स्ट है ई, तो ई के लिए लिखेंगे हम 3। So first word is 8, then 3, उसके बाद है ए, तो हम लिखेंगे 1, उसके बाद है सी, सी के लिए यहाँ पे 2 लिखा है तो हम लिखेंगे 2, उसके बाद है एच, एच के लिए यहाँ पे 4 लिखा है तो आएगा 4, उसके बाद है ई, ई के लिए क्या कोड है, ई के लिए है 3, उसके बाद है आर, आर के लिए क्या है 6। सो कोड जो हमारा है 8312436। ऑप्शन देखो 831, नहीं ये गलत हो गया, 831 नहीं है, 8312 यहाँ पे रॉन्ग हो गया, तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है, 8312436। Okay, option B is the correct answer. Next is example number 8, if cup is 40 then kite is. अभी यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे प्लेस वैल्यू ली है और उस प्लेस वैल्यू को प्लस किया है, ठीक है, क्योंकि 40 तो कैसे यहाँ पे 3 लेटर है, इसका कुछ कोड नहीं बन रहा। तो सी क्या होता है, सी होता है 3 प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग, यू होता है twenty first letter and P होता है सिक्सटीन्थ लेटर। सो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सबको प्लस किया हुआ है, तो 3 प्लस 21 कितना हो जाएगा, 24 एंड 24 प्लस 16 इज़ 40, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया हमारा कप का 40। अब सेम हमें काइट के लिए करना है, तो काइट की प्लेस वैल्यू देखनी होगी, ठीक है। तो के होता है इलेवेंथ पोजीशन पे, आई होता है नाइन्थ पोजीशन पे, टी होता है ट्वेंटीथ पोजीशन पे और ई होता है फिफ्थ पोजीशन पे। अब हम इस सारे डिजिट्स को प्लस करेंगे, जब हम इसको प्लस करेंगे तब हमारा आएगा 45, ठीक है। 20 प्लस 5 कितना हो गया, 25, 25 में 11 प्लस करो तो हो जाएगा 36 एंड 36 प्लस 9 इज 45। सो हमारा करेक्ट आंसर है 45। So question number 1, in a certain code lute is written as mute and fate is written as gate, then how will blue be written in the code? Blue को हम कैसे लिखेंगे? तो यहाँ पे क्या रूल फॉलो हो रहा है या यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, जो हमें दो वर्ड्स दिए गए हैं हमें उसमें देखना होगा, ठीक है। पहला वर्ड है ल्यूट, उसको म्यूट लिखा है, तो एल के बाद क्या आता है, एम, तो एल के बाद आता है एम, ओके। तो यहाँ पे हमने एल के बाद एम लिखा एंड बाकी सारे वर्ड सेम लिखे। सिमिलर तरीके से फेट और गेट, एफ के बाद क्या आता है, जी, और उसके बाद के सारे वर्ड सेम लिखे हैं। तो यहाँ पे पहला वर्ड है ब्लू, जिसका लेटर फर्स्ट है बी, और उसके बाद क्या आता है, सी, तो क्या हो जाएगा, क्लू। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो गया, okay. Next is in a certain code road is written as U R D G, how is swan written in the code? Road को लिखा है यू आर डी जी, तो स्वैन को कैसे लिखेंगे?
सो यहाँ पे देखने पे पता चल रहा है हमें हर एक लेटर के बाद तीन लेटर प्लस करके ये वर्ड आया है, ठीक है। आर के बाद पढ़ो, आर के बाद एस टी यू, तो थ्री प्लस किया तो यू आया। सिमिलर तरीके से ओ के बाद थ्री प्लस करेंगे तो आर आएगा, फिर ए के बाद ए बी सी डी आया ना, फिर थ्री प्लस किया और डी के बाद जब हम थ्री प्लस करेंगे तो जी आएगा। तो इसमें भी हमें एस ही करना है। एस के बाद थ्री प्लस करो क्या आएगा? सो पहला है एस, उसके बाद एस टी यू वी, तो पहला वर्ड हो गया हमारा वी, इसलिए सारे ऑप्शन देखो वी से स्टार्ट हो रहे हैं। नेक्स्ट वर्ड है डब्ल्यू, तो डब्ल्यू के बाद अगर थ्री प्लस करेंगे तो जेड आएगा। उसके बाद है ए, तो ए के बाद आएगा D, and last word is N, N के बाद थ्री प्लस करो तो आएगा Q. Now match the code which you bought with the option. So option B will be the correct answer. Next question है, if fish is written as E H G R in certain code, then how would jungle be written in the same code? Fish को अगर ऐसे लिखा है तो जंगल को कैसे लिखेंगे? तो दोबारा हमें पैटर्न देखना होगा, इसमें क्या पैटर्न है। एफ के बाद हमने एक माइनस किया तो हमें ई मिला, एफ के बाद एक माइनस करके ई मिला, आई के बाद एक माइनस करके एच मिला, एस के बाद एक माइनस करके आर मिला, एंड एच के बाद एक माइनस करके जी मिला। तो हमने एक एक वर्ड को कम किया है, तो इसमें भी जंगल में भी हमें वही करना पड़ेगा। तो जंगल से एक माइनस करेंगे तो जे से पहले क्या आता है आई, तो हमारा जो कोड है वो आई से स्टार्ट होगा, तो मतलब option C and D is wrong. अब इन दोनों में से हमें देखना है। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है यू, यू से पहले क्या आता है टी, उसके बाद है एन, एन से पहले आता है एम, आई टी एम मिल गया ना, तो हमारा ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट है। Our next question is question number 4, if girl is written as F J S K, girl को हमने ऐसे कोड किया है, बॉय को कैसे कोड करेंगे ये पूछा है। तो यहाँ पे हमें पैटर्न देखना होगा। सो, यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, जी से पहले क्या आता है एफ, ठीक है, लेकिन आई से पहले जे नहीं आता, आई के बाद जे आता है। तो एक जगह हमने माइनस किया एक लेटर में, एक लेटर में हम अभी प्लस कर रहे हैं, इधर प्लस किया और पहले वाले में हमने माइनस किया। नेक्स्ट है आर, आर के बाद आता है ना एस, तो यहाँ पे दोबारा हमने प्लस किया, सेकेंड लेटर में भी, थर्ड लेटर में भी हमने प्लस किया, and last one is L, तो एल से पहले आता है के, तो लास्ट लेटर में हमने माइनस किया, मतलब फर्स्ट और लास्ट लेटर में हमने माइनस किया और बीच के जो लेटर है उसमें प्लस किया। तो अभी बॉय में भी हमें सिमिलर करना होगा। बॉय का पहला लेटर जो है वो है बी, तो बी से एक माइनस करने पे हमें मिलेगा ए। नेक्स्ट है ओ, ओ में जब एक प्लस करेंगे तो आएगा, ओ के बाद आता है पी।
और नेक्स्ट है वाई, वाई से जब हम वन डिक्रीज करेंगे तो क्या आएगा? एक्स। तो हमारा कोड क्या है? A P X, option B. Okay, next is question number five. If happy is written as I B Q Q Z in a certain code, then how would sorrow be written in that code? तो हैप्पी को हमने इस तरीके से लिखा है एक कोड में, सॉरो को कैसे लिखेंगे? कुछ नहीं है, इसमें भी वन वन वर्ड इंक्रीज किया है। एच के बाद क्या आता है? आई, ए के बाद बी, पी के बाद क्यू, पी के बाद क्यू और वाई के बाद जेड। तो सॉरो में भी अभी हमें यही रूल फॉलो करना होगा। एस के बाद क्या आता है? टी, ओ के बाद क्या आता है? पी, आर के बाद एस, फिर एस, फिर ओ के बाद पी और डब्ल्यू के बाद एक्स। कौन सा ऑप्शन इससे मैच कर रहा है? ऑप्शन नंबर बी। तो बी हो गया करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है सर्टेन कोड में सर्टेन को ऐसे लिखा हुआ है X V I G Z R M and sequence को H V J E V M X W लिखा है। How would required be coded? तो रिक्वायर्ड को हम कैसे कोड करेंगे? अभी यहाँ पे क्या रूल फॉलो हो रहा है या क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है वो देखो। जैसे हमने एग्जाम्पल सिक्स किया था, इस वाले को भी हमें वैसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वर्ड देखना होगा। सबसे पहला वर्ड है हमारा आर, रिक्वायर्ड का सबसे पहला वर्ड है आर। तो हमें देखना है सर्टेन या सीक्वेंस में आर कहाँ है। तो हमें दिख रहा है कि सर्टेन में आर वर्ड यूज़ किया है और आर के लिए कोड क्या किया है? आई। तो हमारा फर्स्ट वर्ड जो है वो आई हो जाएगा। नेक्स्ट इज ई। ई हमें दिख रहा है सीक्वेंस में भी है और सर्टेन में भी है, और हर जगह सीक्वेंस में जहाँ पे भी ई है उसके जगह वी यूज़ किया है और सर्टेन में भी वी यूज़ किया है। तो मतलब हमारा नेक्स्ट वर्ड इज़ वी। उसके बाद है क्यू, तो क्यू कहाँ है? सीक्वेंस में, और उसके लिए क्या कोड किया है? जे। उसके बाद है यू, यू के लिए क्या कोड किया गया है? एफ। उसके बाद क्या है हमारा आई, आई है सर्टेन में और उसके लिए क्या वर्ड यूज़ किया गया है? आर। तो यह इतना ही सॉल्व किया तब भी हमें हमारा करेक्ट आंसर मिल गया। इन केस ऑप्शन इससे ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं तब आपको पूरा सॉल्व करना पड़ता है, लेकिन अभी हमें यहीं से मिल गया तो हम स्टॉप करके देख रहे हैं कि ये ऑप्शन डी के साथ मैच कर रहा है। So correct answer will be option D. Next question है, white is called blue, blue is called red, red is called yellow, yellow is called green, green is called black, black is called violet, violet is called orange. ये इतना सारा जो आपको देते हैं ना, ये पूरा कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है।
अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आप लास्ट का पार्ट पढ़ लिया करो कि आपसे पूछा क्या जा रहा है। आपसे यहाँ पे पूछा है colour of human blood. So we know colour of human blood is red. अब हम सिंपली देखेंगे कि यहाँ पे रेड के लिए क्या कोड किया गया है। तो हमें दिख रहा है सेकंड लाइन में कि रेड जो कलर है उसके लिए ये लोग येलो टर्म यूज़ कर रहे हैं, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी येलो। अगला है सेम इसी तरीके से ट्रेन को बस बोल रहे हैं, बस को ट्रैक्टर बोल रहे हैं, ट्रैक्टर को कार बोल रहे हैं, कार को स्कूटर, स्कूटर को बाईसाइकिल, बाईसाइकिल को मोप्ड। हमसे पूछा क्या है, then which is use to plough a field. Field किससे प्लॉ की जाती है? अभी आपको बेसिक इतनी सेंस होनी चाहिए कि ब्लड का कलर क्या होता है, फील्ड किससे प्लॉ की जाती है। तो ट्रैक्टर से हम फील्ड को प्लॉ करते हैं। तो अभी हमें देखना है ट्रैक्टर जो वर्ड है उसके लिए इन लोगों ने क्या सब्सटीट्यूशन दिया है, वो दिया है कार। करेक्ट आंसर क्या होगा, option D car. Next है question number 9, if rain is water, water is road, road is cloud, cloud is sky, sky is sea, sea is path, where do aeroplane fly. तो एरोप्लेन कहाँ उड़ती है, स्काई में उड़ती है, ठीक है। स्काई के लिए क्या कोड किया गया है, सी, ठीक है। स्काई के लिए क्या कोड किया है, सी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। Next is blue is called green, green is called white, white is called yellow, yellow is called black, black is called red, red is called brown. Then what is the colour of milk. Milk का कलर पूछा है, मिल्क का कलर क्या है, वाइट। वाइट के लिए क्या कोड किया गया है, येलो। यहाँ पे लिखा है ना white is called yellow, so C will be the right answer. Next is question number 11, इसमें भी यही पूछा है, तो हम नीचे का पढ़ते हैं क्या बोला है, what is the colour of clear sky. Colour of clear sky क्या होता है, ब्लू। और यहाँ पे देखो, सो यहाँ पे लिखा हुआ है ब्लू इज कॉल्ड वाइट, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, option D white. Next is in certain code pick and choose is written as को हो पो। एंड अगला वर्ड क्या है, पिक अप एंड कम, इसको लिखा है टू नो को पो। How is pick written in the code. हमें बताना है जो ये पिक वर्ड है उसके लिए हमने कौन सा एग्जैक्ट वर्ड यूज़ किया है। तो हमें दोनों ये जो कोड है उसको देखना होगा और उसमें ये देखना है कौन सा सेम कोड यूज़ किया गया है, क्योंकि दोनों सेंटेंस में पिक वर्ड का यूज़ किया है। यहाँ पे पिक एंड चूज़ है, यहाँ पे पिक अप एंड कम है, ठीक है। तो पिक के लिए कौन सा यूज़ किया होगा देखो, अभी हम क्वेश्चन को जब ध्यान से देख रहे हैं तो हमें दो वर्ड यहाँ पे सिमिलर दिख रहे हैं, फर्स्ट इज के ओ को एंड पी ओ पो, एंड यहाँ पे भी दोनों यूज़ किया गया है।
और दो वर्ड जो है वो मैच कर रहे हैं। यहाँ पे भी एंड है, एंड पिक है, और यहाँ पे भी पिक है और एंड है, तो इधर it could be K O और P O. Okay, so option C is the correct answer. Next question, question number 11. Certain language में pre not bis means smoking is harmful. Walk door not means avoid harmful habits and door bis yell means please avoid smoking. Which of the following means habit in the language? अभी हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि ये जो कोड दिया है ये एक लैंग्वेज है, इस लैंग्वेज में कुछ मीनिंग्स हमें बताए गए हैं। हमसे पूछा है कि ये हैबिट जो वर्ड हमने यूज़ किया है वो उसका एग्जैक्ट वर्ड कौन सा है इस लैंग्वेज में। तो हैबिट कहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रहा है? Habit is in second code, जहाँ पे बोला है अवॉइड हार्मफुल हैबिट। यहाँ पे जो कोड यूज़ किया है वो है वॉक, डोर एंड नॉट। तो हम देख रहे हैं कि नॉट जो है वो पहले वाले में भी है, ठीक है, यहाँ पे भी हमें नॉट देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पे भी नॉट है, तो ये दो चीज़ें यहाँ पे कॉमन हो गई। पर यहाँ पे हैबिट जो है वो वर्ड तो लिखा नहीं था, मतलब नॉट नहीं होगा। नेक्स्ट देखो क्या कॉमन मिल रहा है, यहाँ पे भी डोर वर्ड यूज़ किया है एंड यहाँ पे भी डोर वर्ड यूज़ किया है, तो मतलब डोर भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जो हैबिट वर्ड है वो लास्ट वाले कोड में मिसिंग है। एक जो वर्ड है वॉग, ठीक है, यही ऐसा वर्ड है जो ना फर्स्ट में है सेकंड में है, एंड हैबिट भी जो हमारा वर्ड है smoking is harmful and please avoid smoking, इसमें हैबिट यूज़ नहीं हुआ है। तो उससे हमें ये पता चल रहा है कि हैबिट के लिए वी ओ जी को कोड किया हुआ है, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगर हैबिट की जगह हमें कोई और वर्ड भी दिया होता तो हम उसको भी इसी तरीके से निकाल सकते थे। अगर अवॉइड दिया होता तो हम वो भी दिख रहा है कि अवॉइड जो है दो सेंटेंसेस में आ रहा है, अवॉइड हार्मफुल हैबिट में भी और प्लीज़ अवॉइड स्मोकिंग में भी। तो सेकंड जो कोड है और थर्ड जो कोड है उसमें क्या कॉमन है, वो है डोर, तो हमें उससे पता चल जाता। अगर हमें बोलता कि अवॉइड का कोड निकालो तो वो होता option C. Okay, next is in a code language mu K sit means very lucky person. Dis who mu means fortunate and lucky. Which is the word in the language for lucky? This is easy, आपको पता चल रहा है ना, एक ही वर्ड कॉमन है दोनों में, लकी एंड यहाँ पे भी लकी, तो बाकी दोनों वर्ड जो है उनके लिए कुछ अलग कोड होगा। तो हमें कोड में देखना है कि कौन सा वर्ड सेम है, तो हमें दिख रहा है एम यू जो है वो यहाँ पे भी है और एम यू जो है यहाँ पे भी है, ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
Next is in certain code bright fresh sunny day means sin bin जिन हिन। ठीक है, ब्राइट फ्रेश सनी डे। ये क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, आपको इतना लेंदी नहीं आएगा। और आप जब प्रैक्टिस भी करोगे Coding Decoding में से, तो स्टार्टिंग के जो मैंने आपको बताए थे आपको वैसे क्वेश्चन ही ज़्यादा प्रैक्टिस करने हैं। ठीक है, ये इसका पार्ट है इसलिए मैं इसको इसमें कवर कर रही हूँ बस। अगला है सेंट ऑफ फ्रेश फ्लावर्स, जिसको हमने कोड किया है डिन जिन लिन बिन से। Next is bright light of trucks which is coded as lin min hin rin, and last one is truck loaded with flowers, जिसको हमने कोड किया है एज फिन निन डिन मिन। हमसे पूछा है what is the code for bright in the language. जैसे हमने प्रीवियस दो क्वेश्चन में किया वहाँ उसी तरीके से हमें इसमें भी देखना है। फर्स्ट हमें ये देखना है कि ब्राइट कौन कौन से सेंटेंस में आया है। So here we can see कि हमारे फर्स्ट जो सेंटेंस है ब्राइट फ्रेश सनी डे, तो वहाँ पे हमने ब्राइट वर्ड मिल रहा है। एंड जो हमारा थर्ड सेंटेंस है ब्राइट लाइट ऑफ ट्रक, यहाँ पे हमें ब्राइट मिल रहा है। अब हम देखेंगे जो इनका कोड है उसमें कॉमन लेटर कौन सा है। सो इसके कोड को देखो और इसके कोड को देखो, साफ साफ दिख रहा है इसमें कॉमन लेटर कौन सा है, एच आई एन। तो ब्राइट के लिए क्या कोड किया हुआ है, एच आई एन हिन। ओके, तो ऑप्शन डी हमारा जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। So I know I have told this many times but I want to repeat again कि जब भी आप Reasoning वाले क्वेश्चन करते हो हमेशा उसको आप कॉपी में या रफ पेज अपने साथ लेके बैठना उसको सॉल्व करने के लिए, क्योंकि आप जब लिख के करोगे ना बहुत जल्दी सॉल्व हो जाता है। आप स्क्रीन पे ऐसे पॉइंट आउट करके देखते रह जाओगे और उससे जल्दी होगा कि आप कॉपी में एक बार लिख के वहाँ पे सर्कल करके या मार्क लगा के करो तो आप बहुत ही जल्दी हो जाता है उससे। Okay, so our today's quote is do what you can with what you have where you are. So अभी आप जहाँ पर भी हो, आपके पास जो भी है उसी से कुछ ना कुछ करना स्टार्ट करो। Do not wait for certain things to be happen कि हाँ मेरे पास ये होता या मैं यहाँ होती तो मैं ये करती, बिकॉज यू नेवर नो कौन सी अपॉर्चुनिटी कब आपके सामने आ जाए। So if you are doing what you can at the moment, it will always work in your favour. For example, जैसे अचानक से एनडीए का ओपन हो गया फॉर गर्ल्स, तो जो लड़कियाँ पहले से प्रिपेयर कर रही है मैथ्स का, रादर देन वेटिंग कि हाँ मेरा ग्रेजुएशन होगा उसके बाद मैं ग्रेजुएशन वाले में अप्लाई कर सकती हूँ तो मैं अभी से क्यों पढ़ूँ, तो उन लोगों ने अगर ऐसा नहीं सोचा तभी आज जाके उनका सिलेक्शन हुआ। अगर वो लोग भी ऐसे सोचते कि हाँ हमारे लिए तो अभी कोई पोस्ट ही नहीं है तो पढ़ के क्या फ़ायदा, हमें तो ग्रेजुएशन के बाद ही कोई भी एग्ज़ाम दे सकते हैं अगर हमें डिफेंस को ज्वाइन करना है, तो उन लोगों का कभी भी नहीं हो पाता। So you never know what will happen, but things which you do know are where you are right now, what you have and what you can do with it. So use that in your favor, okay? So thank you so much for watching this session. Stay safe and be happy everyone.